Hello friends, welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh and in today's video we will know about the B.Ed 4th semester paper second, which is gender issue and human rights in education. But before starting this video, don't forget to subscribe my channel and press the bell icon for the further upcoming videos. तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे सामने बीएड फोर्थ सेमेस्टर का ये पेपर है जो कि सेकंड पेपर है, जिसका टॉपिक है gender issue and human rights in education. तो दोस्तों इस question paper को सॉल्व करने की जो टाइम लिमिटेशन है वो थ्री आवर्स की है। ये question paper सेवेंटी मार्क्स का है। किसी भी प्रश्न पत्र को सॉल्व करने से पहले आप उसमें दिए हुए इंस्ट्रक्शन को ध्यानपूर्वक जरूर देखें। तो आइए देखते हैं। This question paper is divided into three section, section A, B and C. Follow instruction given in each section. Sections A, B and C are twenty four, twenty four, fourteen and thirty two marks respectively. अर्थात यह प्रश्न पत्र तीन खंडों अ, ब एवं स में विभाजित है। प्रत्येक खंड में दिए गए निर्देशों का पालन कीजिए। खंड अ, ब एवं स क्रमशः चौबीस, चौदह एवं बत्तीस अंकों के हैं। तो दोस्तों इन सेक्शनों के खंडों के बारे में हमें बताया गया है। तो आइए हम, हम अपने पहले सेक्शन को देखते हैं, अर्थात सेक्शन ए खंड अ, जिसमें वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन होंगे, अर्थात अति लघु उत्तरीय प्रश्न। तो जैसा कि मैंने बताया, किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले उसमें दिए हुए इंस्ट्रक्शन को आप जरूर देख लें। तो आइए देखते हैं इसमें क्या इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है हमें। This section contains only one question which consists of eight sub questions. All sub questions are compulsory. Word limits for each sub question is hundred words. Each sub question carries three marks. This section will be covering whole syllabus. ठीक है, तो दोस्तों इसमें हमें बताया है कि जो हमारे ये सेक्शन अ है इसमें कुल आठ प्रश्न दिए होंगे, जिसको सॉल्व करने की जो शब्द सीमा है वो सौ शब्द की होगी। प्रत्येक प्रश्न को सॉल्व करने पे हमें तीन मार्क्स मिलेंगे। तो आइए देखते हैं।
हमारे सेक्शन ए का पहला प्रश्न, तो पहला प्रश्न ए है हमारा मीनिंग ऑफ जेंडर, अर्थात लिंग का अर्थ बताइए। हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों question number B, what do you mean by equality, अर्थात समानता से आप क्या समझते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number C, role of neighbourhood in socialisation, अर्थात समाजीकरण में पड़ोस की क्या भूमिका है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number D, meaning of human rights, अर्थात मानव अधिकारों का अर्थ बताना है आपको। अब हम अपने अगले प्रश्न को देखते हैं दोस्तों, question number E, family as an agency of human rights, अर्थात मानव अधिकार के अभिकरण के रूप में परिवार। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number F, fundamental duties, अर्थात मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य के बारे में हमें बताना है। अब हमारा अगला प्रश्न है सेक्शन ए का question number G, need of consumers right, अर्थात उपभोक्ता अधिकारों की आवश्यकता। हमारा अंतिम प्रश्न है दोस्तों सेक्शन ए का question number H, importance of girls education, अर्थात बालिका शिक्षा का महत्व। तो इन आठों प्रश्नों को सॉल्व करना है आपको सेक्शन ए से, जिसकी शब्द सीमा थी सौ। सौ शब्दों के अंतर्गत रखते हुए आपको इन सभी प्रश्नों का उत्तर देना होगा दोस्तों। अब हम अपने अगले सेक्शन पर आते हैं दोस्तों, जो कि है हमारा सेक्शन नंबर बी, अर्थात खंड ब, जिसमें प्रश्नों का जो प्रकार है वो शॉर्ट आंसर टाइप है, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न। तो जैसा कि मैंने बताया, हर प्रश्न को सॉल्व करने से पहले उसमें दिए हुए इंस्ट्रक्शन को जरूर आप ध्यान दे दें। इससे क्या होता है, हमें पता होता है कि इस सेक्शन से हमें कितने प्रश्न सॉल्व करने हैं। तो इसमें दिया हुआ है attempts any two out of four questions, each questions carry seven marks, answer should be answer should not exceed hundred words, this section will be covering whole syllabus. तो दोस्तों इसमें हमें बताया गया है कि आपको इस सेक्शन में चार प्रश्न दिए जाएंगे, जिसमें से आपको केवल दो प्रश्नों के ही उत्तर देने होंगे।
प्रत्येक प्रश्न आपका सात नंबर का होगा, जिसके उत्तर लिखने की जो समय सीमा होगी वो तीन सौ शब्दों की होगी। तीन सौ शब्दों के अंतर्गत ही रहकर आपको अपने प्रश्नों को देना है। ज़्यादा लिखने से ज़्यादा मार्क्स नहीं मिल जाते हैं। टू द पॉइंट लिखिए दोस्तों, ऐसा नहीं कि केवल पन्ने भरिए तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसीलिए इसमें ऐसा दिया हुआ है कि तीन सौ शब्दों के अंतर्गत रहकर ही आपको इन प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो आइए हम अपने सेक्शन बी के पहले प्रश्न को देखते हैं। Question number two, describe the main characteristics of patriarchy, अर्थात पितृसत्ता की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। अब हमारा अगला प्रश्न है, discuss the gender discrimination in India, अर्थात भारत में लिंग विभेदीकरण के निवारण पर विमर्श कीजिए। अब हमारा अगला प्रश्न है दोस्तों सेक्शन बी का question number four, throw the light on need of human rights in modern term, अर्थात वर्तमान समय में मानव अधिकारों की आवश्यकता पर प्रकाश डालिए। इन सभी प्रश्नों में आप दोस्तों अपने शब्दों का यूज़ करिएगा जिस भी बुक से आपने पढ़ा होगा, और फ्लो चार्ट बनाने की कोशिश करिएगा। अब हम अपने अगले प्रश्न पर आते हैं सेक्शन नंबर बी के, जो कि हमारा question number five, describe the main function of the national human right commission, अर्थात राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रमुख कार्यों का वर्णन कीजिए। ये हमारा सेक्शन नंबर बी का अंतिम प्रश्न था दोस्तों। तो इस सेक्शन से आपको केवल दो प्रश्न को सॉल्व करना था। इस सेक्शन को सॉल्व करने से आपको फोर्टीन मार्क्स मिलते दोस्तों। अब हम आते हैं अपने अंतिम सेक्शन पे, जो कि है हमारा सेक्शन नंबर सी, अर्थात खंड स, जिसमें प्रश्नों का प्रकार है लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। तो आइए इसके इंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं। इसमें दिया हुआ है attempts any two out of four question, each question carries sixteen marks, answer should not exceed six hundred words. This section will also be covering whole syllabus. ठीक है, तो दोस्तों इसमें दिया गया है कि इस खंड में भी आपको चार प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देने होंगे। प्रत्येक प्रश्न सोलह मार्क्स का होगा और जो उत्तर होगा वो छः सौ शब्दों में लिखना होगा आपको।
चलिए तो आइए हम अपने इस अंतिम सेक्शन के पहले प्रश्न को देखते हैं। तो दोस्तों, हमारा सेक्शन नंबर सी का पहला प्रश्न है, question number six, what do you understand by feminism, discuss the characteristics of feminism. अर्थात नारीवाद से आप क्या समझते हैं, नारीवाद की विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए। अब हमारे सेक्शन सी का जो सेकंड क्वेश्चन है, यानी कि question number seven, explain in details the main agencies of socialisation. अर्थात समाजीकरण के प्रमुख अभिकरणों का सविस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। अब हमारा जो अगला प्रश्न है सेक्शन सी का, question number eight, underline the importance of women education in various national education policies of India. अर्थात भारत की विभिन्न राष्ट्रीय शिक्षा नीतियों में महिला शिक्षा के महत्व को रेखांकित कीजिए। अब हम आते हैं अपने सेक्शन सी के अंतिम प्रश्न पर, जो कि है हमारा question number nine, examine the role of non governmental organisations in the protection of human rights. अर्थात मानव अधिकारों के संरक्षण में स्वयंसेवी संगठनों की भूमिका का मूल्यांकन कीजिए। तो दोस्तों, हमारे इस सी सेक्शन में भी हमें चार प्रश्न दिए हुए थे, जिसमें से हमें केवल दो प्रश्नों के उत्तर देना था। शब्द सीमा आपको पता है 600 शब्दों में लिखना है। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ये हमारे बीएड फोर्थ सेमेस्टर का क्वेश्चन था, जो कि सेकंड पेपर था दोस्तों। तो इसी प्रकार के पेपर में क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। आशा है आपको ये प्रश्न पत्र समझ में आया होगा और प्रश्नों के प्रकार भी। तो दोस्तों, इस प्रश्न पत्र का जो पीडीएफ है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है। और दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को ना भूलें। इससे हमें आगे की वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलती है और आप सबका प्यार मिलता है। धन्यवाद।